Hello guys, welcome to my YouTube channel that is Rohini classes. आज मैं आप सभी लोगों को तोता कहिए या मिट्ठू कहिए या Parrot कहिए या फिर पोपट कहिए, उसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगी। तो चलिए जानते हैं। इमेज में शो हो ही रहा होगा। तोते को संगीत पसंद होता है। वे संगीत की ताल को महसूस कर सकते हैं और समझ भी सकते हैं। नेक्स्ट, तोता विश्व का तीसरा सबसे ज़्यादा पाले जाने वाला प्राणी है, जो कुत्ते और बिल्ली के बाद सबसे ज़्यादा पाला जाता है। नेक्स्ट, तोते अपने पैरों और अपने पंजों का इस्तेमाल अपने हाथों की तरह कर सकते हैं। चील, बाज, गिद्ध भी ऐसे ही पक्षी होते हैं जो अपने पंजों का इस्तेमाल हाथों की तरह करते हैं। नेक्स्ट, चॉकलेट या ऑनियन खाने से तोते की मौत भी हो सकती है। यह चीज़ें तोते के लिए विष की तरह होती हैं। तो गाइस, अगर आपने तोता पाला हुआ है तो उसे इन दो चीज़ों से दूर रखिएगा। नेक्स्ट है, तोते अपना घोंसला कभी नहीं बनाते हैं। तोते हमेशा घने पेड़ पर या फिर बने बनाए घोंसले में रहते हैं। केवल मॉन्क पैराकीट Parrot नाम की एक प्रजाति है जो अपना घोंसला खुद बनाता है। नेक्स्ट है, काकपो तोता उल्लू की तरह लगते हैं और यह उल्लू की तरह रात को जागते हैं। यह तोते वज़न में बिल्लियों से भी भारी और बड़े होते हैं, जिसकी वजह से यह उड़ नहीं पाते हैं। नेक्स्ट है, एक तोते का आईक्यू लेवल किसी चार साल के बच्चे से ज़्यादा होता है। नेक्स्ट, एक तोते की औसत आयु 10 से 20 वर्ष होती है, लेकिन कुछ प्रजातियां लगभग 80 साल तक जीवित रह सकती हैं। नेक्स्ट है, तोते अपने पार्टनर के प्रति काफ़ी वफादार होता है। वह जीवन भर एक साथी के साथ अपना जीवन व्यतीत करता है। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा जाने वाला तोते का नाम पंख है। इस तोते को 1728 शब्द बोलने आता था। पंख तोते का नाम Guinness book of world record में दर्ज है। तो गाइज़, ये रहे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट जो कि रिलेटेड थे Parrot से, यानी कि तोते से, या आप इसे मिट्ठू भी कह सकते हैं, कहीं कहीं पे इसे पोपट भी बोला जाता है। तो ये इसके इतने सारे नाम हैं और मैंने आज इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताए हैं। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे मेरा चैनल भी ग्रो करे गाइस। ठीक है गाइस, आज के लिए बस इतना ही। कल मिलते हैं। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you guys.